Hello students, welcome to our channel. आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूं Marketing Management के मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस जो कि मैंने पांच तीन पेपर से लिए हुए हैं, 2023 के पेपर से, 2022 और 2021 के पेपर से। तो ये वाला वीडियो ना आप लोग आखिरी तक देखिएगा, बिकॉज मैंने इसमें तीनों के तीन पेपर के क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे से और डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। तो शुरुआत करते हैं हम लोग सबसे पहले 2023 के पेपर से। अब सबसे पहले मैं आपको इसके पेपर पैटर्न बता दूं कि जनरली ये जो शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं ना वो 12 देके रखे होते हैं, बट 12 के 12 अटेम्प्ट नहीं करने होते, हमको सिर्फ और सिर्फ 7 क्वेश्चन ही इसमें अटेम्प्ट करने हैं। कोई भी 7 हमको जो आते हो वो 7 हम लोग अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से, और हम लोग जो पेपर है वो नवंबर 2023 का पेपर सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है write any two components of CRM program. तो देखो दो कंपोनेंट पूछे हैं, बट बुक में चार दिए थे तो मैंने चारों चार लिख लिए हैं, बिकॉज आगे नेक्स्ट पेपर में चारों चार पूछे भी गए हैं, तो दैट्स वाई आप लोग चारों नाम याद कर लेना। सबसे पहला है कंसेप्चुअल कंपोनेंट, दूसरा है ऑपरेशनल कंपोनेंट, तीसरा है एनालिटिकल कंपोनेंट और चौथा है कोलैबोरेटिव कंपोनेंट। तो ये चार नाम याद कर लेना। एग्जाम में ना ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, मैंने जब लास्ट 5 साल के पेपर देखे तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। देन बात करें number 2, what is customer life time value. ये वाला भी क्वेश्चन मोस्ट आईएमपी है। तो इसका मतलब क्या होता है, तो customer life time value is the amount by which the total revenue a business can expect to earn from customer over the course of their relationship with the companies. यहां पे कोई भी कंपनी कितना पैसा कमाती है कोई कस्टमर से रिलेशन बिल्ड करके, मतलब कि कितने टाइम तक उसका रिलेशन उस कंपनी के साथ रहता है और कितना रिवेन्यू जनरेट हो रहा है उस पर्टिकुलर कस्टमर की वजह से, उसी को ही हम लोग कहते हैं कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू। बोलो क्लियर हो गया। देन आगे बढ़े नंबर 3 पे, तो देखे रखा है state any 4 names of retail chain in discount format. अब डिस्काउंट फॉर्मेट क्या होता है, तो डिस्काउंट फॉर्मेट मतलब कोई भी ऐसा बिजनेस या कोई भी ऐसी रिटेल चेन जो 30 से 40 टका या 50 टका जितना कम भाव से खरीदती है। अब कैसी प्रोडक्ट्स खरीदती है पता है डिस्काउंट फॉर्मेट वाली रिटेल चेन, जैसे कि वो डिफेक्टिव हो या तो फिर बहुत माइनर छोटे मोटे प्रॉब्लम्स हो उसके अंदर, तो ऐसी सारी प्रोडक्ट्स ये लोग 30 40 या 50 टका डिस्काउंट में खरीदते हैं और अपने यहाँ पे वो अपने रिटेल शॉप में उसको सस्ते में बेचते हैं। जिसमें हम लोग एग्जाम्पल ले सकते हैं brand factory, Arvind mills limited जिसका मेगा मार्ट है, Vishal mega mart, the Loot India private limited. तो ये एक एग्जाम्पल है जहां पे आपको डिस्काउंट फॉर्मेट में देखने को मिलते हैं, बहुत सस्ते में देखने को मिलता है, बिकॉज वो सारे कैसे होते हैं, थोड़े बहुत डिफेक्टिव होते हैं। क्लियर। नेक्स्ट आगे बात करें number 4, explain margin free distribution channel. इसका मतलब क्या होता है, when a retailer sell their product below printed maximum retail price it is called margin free distribution chain. ये जो मीनिंग है वो मैंने आपकी बुक में से लिया हुआ है। इसका मतलब होता है कि जब भी कोई रिटेलर कोई प्रोडक्ट को बेचता है, बट किससे कम भाव में बेचता है, एमआरपी से।
यानी मैक्सिमम रिटेल प्राइस से कम भाव में बेचता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, मार्जिन फ्री डिस्ट्रीब्यूशन चेन कहते हैं। और इसके अंदर इट इंक्लूड स्टोर, यहाँ पे वो सारी स्टोर्स आ जाती है जो ज्यादा डिस्काउंट ऑफर करती हो। क्लियर हो गया? जिसमें हम काफी सारी स्टोर ले सकते हैं, जिसमें हम डीमार्ट ले सकते हैं या ऐसी हर एक स्टोर जो एमआरपी से भी कम भाव में बेचती है। क्लियर हो गया? उसको ही मार्जिन फ्री डिस्ट्रीब्यूशन चैनल कहते हैं। देन बात करें number fifth, explain full form of ACRM। अब देखो ACRM का फुल फॉर्म होता है एनालिटिकल कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। अब ये इसका मतलब क्या होता है, तो इसमें ना कस्टमर के परचेस बिहेवियर को देखा जाता है कि कस्टमर कैसी चीज को परचेस कर रहा है, कस्टमर क्या चाहता है, उसकी वांट्स क्या है, उसकी नीड्स क्या है, उसको ही हम लोग ACRM कहते हैं, एनालिटिकल कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। और फिर वो सारे डेटा को वो लोग मैनेज करते हैं, फिर वो लोग प्लानिंग करते हैं कि हम कैसे खर्चा करें, कैसी एडवर्टाइजमेंट करें जिससे कस्टमर हमारी ही प्रोडक्ट को खरीदे। Clear? Next, what is rural market segmentation? तो रूरल मार्केट सेगमेंटेशन क्या है? Process of dividing a rural market into two distinctive group of consumer with similar characteristics and needs. मतलब रूरल मार्केट सेगमेंटेशन एक ऐसी प्रोसेस है जहां पे डिवाइड किया जाता है रूरल मार्केट को, मतलब कि एक कैरेक्टरिस्टिक्स वाला मार्केट अलग, दूसरी कैरेक्टरिस्टिक्स वाला मार्केट अलग, इस तरह से डिवाइड किया जाता है और उनकी नीड्स के हिसाब से यहाँ पे क्लासिफिकेशन किया जाता है और उसी को ही कहते हैं हम लोग रूरल मार्केट सेगमेंटेशन। देन बात करें नंबर सेवन, देखे रखा है what is the purpose behind the establishment of RUDI. ये वाला तो खास करना रूडी वाला, रूडी का फुल फॉर्म होता है रूरल अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन इनिशिएटिव। अब रूडी लॉन्च करने के पीछे का पर्पस क्या था, तो ये लॉन्च किया गया था कि जो भी इकोनॉमिक स्टेटस है वुमेन फार्मर्स का उसको रेज करने के लिए, और साथ साथ में ये कैसे रेज हो कि भाई सस्टेनेबल स्केलेबिलिटी हो और सिस्टमेटिक मैनर में उनकी लाइवलीहुड को ऐसी तरह से नर्चर किया जाए जिससे उनको हर तरह का सप्लाई चेन परचेजिंग हो या फिर मार्केटिंग हो, मतलब हर एक चीज परचेज से लेकर के मार्केटिंग की हर तरह की सपोर्ट प्रोवाइड की जानी चाहिए फार्मर, कौन सी फार्मर, जो कि एक वुमेन है। क्लियर? और यही मकसद था रूडी का, यही ऑब्जेक्टिव था रूडी का। क्लियर? नेक्स्ट आगे बात करें number eight, give example of two existing FMCG companies in India. तो भाई दो नहीं काफी सारी एफएमसीजी कंपनियां हैं, तो आप कोई भी दो लिख सकते हो। एक तो हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड भी लिख सकते हो, नेस्ले इंडिया भी लिख सकते हो, डाबर इंडिया और आईटीसी लिमिटेड लिख सकते हो। ठीक है, तो ये चार कंपनी है जो कि एफएमसीजी कंपनी मानी जाती है। और एफएमसीजी मतलब क्या होता है, फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स। ठीक है, अब नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे नंबर नाइन्थ की तरफ, और वो है explain any two special issues in rural marketing communication. कौन से कौन से दो इश्यूज देखने को मिलते हैं रूरल मार्केटिंग कम्युनिकेशन में? तो सबसे पहला तो एक प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती वहां पे, और वहां की लैंग्वेज में भी थोड़ी बहुत दिक्कत आती है कम्युनिकेट करने में। तो इस तरह से दो प्रॉब्लम है, एक तो है इलेक्ट्रिसिटी और एक है प्रॉपर लैंग्वेज। क्लियर? नेक्स्ट आगे बढ़े number tenth, What is rural marketing environment? Rural marketing environment is a complex and ever-changing set of factors that affect the marketing of goods and services to rural consumers. बहुत easy है कि भाई रूरल marketing environment बहुत कॉम्प्लेक्स और एवर चेंजिंग है, जो बदलता रहता है और जिसके कुछ ऐसे फैक्टर्स है जो सीधा अफेक्ट करते हैं हमारे मार्केटिंग के ऊपर, जो गुड्स और सर्विस का मार्केटिंग कर रहे हैं और सीधा अफेक्ट करते हैं कंज्यूमर के ऊपर। तो भाई रूरल marketing environment जो है वो बहुत कॉम्प्लेक्स और एवर चेंजिंग प्रोसेस है जो बदलता रहता है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट आगे बात करें number 11, what is meaning of departmental stores. तो देखो बहुत इजी है, कोई भी ऐसा लार्ज रिटेल स्टोर होता है जिसमें अलग अलग तरह के सेल्स डिवाइड होते हैं, मतलब पूरी ऑर्गेनाइजेशन एक होती है बट उसमें अलग अलग डिपार्टमेंट्स बनाए हुए होते हैं, अलग अलग सेल्स बनाए हुए होते हैं अलग अलग गुड्स के लिए, जिसमें अलग अलग एरियाज होते हैं जहां पे हमको जाके कोई भी चीज परचेज करनी होती है। बट इसमें अच्छी बात पता है क्या है, इसमें सेंट्रलाइज्ड परचेजिंग होती है। जैसे आप लोग एग्जांपल ले सकते हो डीमार्ट का कि भाई डीमार्ट के अंदर हर एक का एक अलग डिपार्टमेंट बनाया हुआ है, या शाहीबाग के अंदर ना एक रिलायंस मार्केट करके है, वहां पे भी आप लोग देख सकते हो कि भाई कपड़ों का है पूरा अलग सेक्शन है, भाई अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स खरीदना है अलग सेक्शन है। बिग बाजार भी एक तरह से डिपार्टमेंटल स्टोर है जहां पे अलग अलग तरह के डिपार्टमेंट बनाए गए हैं। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, डिपार्टमेंटल स्टोर कहते हैं। देन आगे बात करें number 12, what is meaning of PDS and NGOs. PDS मतलब public distribution system. Public distribution system एक तरह से ना फूड सिक्योरिटी सिस्टम है जो इंडिया के अंदर सेटअप की गई है, जो हमारे यहाँ पे food as well as non food items को पुअर लोगों को पहुंचाती है, वो भी कौन से रेट पे, बहुत ही ज्यादा कम प्राइस पे, सब्सिडाइज प्राइस, मतलब कम प्राइस पे ये लोग डिस्ट्रीब्यूट करते हैं गरीब लोगों को। क्लियर? देन बात करें नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम लोग कहते हैं एनजीओ। तो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस क्या होती है, तो ये एक ऐसी एजेंसी है जो मार्केटिंग का यूज करती है, अलग अलग तरह के रिसोर्स को अट्रैक्ट करती है और उन सारे रिसोर्स को यूज करती है अपने प्रोजेक्ट्स के ऊपर। अब वो प्रोजेक्ट कैसे लाती है कि जिससे सोशल इश्यूज क्लियर हो, मतलब जो भी सोसाइटी में इश्यू चल रहे हैं वो सबको एड्रेस करते हैं और साथ साथ में उसका सॉल्यूशन लाते हैं। मतलब गवर्नमेंट का ही काम है बट गवर्नमेंट नहीं है, यहाँ पे दूसरे हैं जिसको हम लोग नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। क्लियर हुआ? तो इस तरह से हमने 2023 का पेपर क्लियर कर दिया। तो 2023 के 12 के 12 क्वेश्चंस मैंने आपको समझा दिए। उम्मीद करता हूं ये पूरे अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं नवंबर 2022 के क्वेश्चंस पे, जो कि टोटल 12 दे के रखे, उसमें से आपको सेम 7 क्वेश्चंस लिखने होते हैं। एक और चीज मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आपका सेम 5 खत्म होगा ना, तो हमारी सेम 6 की बैच भी शुरू हो जाएगी। तो आप लोग स्टार्टिंग में ही हमारी बैच में जरूर ज्वाइन हो जाना और स्टार्टिंग के एक वीक तक अच्छा खासा हम लोग डिस्काउंट देते हैं, फिर हमारे बैच की प्राइस बढ़ जाती है सेमेस्टर 6 की। तो आप लोग जरूर ज्वाइन होना, आपका ही फायदा होगा और अच्छे से पढ़ लेना, बिकॉज सेम 5 और सेम 6 का रिजल्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। ठीक है, आगे बात करें शॉर्ट क्वेश्चंस में, नवंबर 2022 का क्वेश्चन है। सबसे पहला, what is marketing of service. तो देखो सर्विस मार्केटिंग क्या है, तो ये एक ऐसी प्रोसेस है जहां पे प्रमोट किया जाता है और सेल किया जाता है कोई भी सर्विस को या इंटेंजिबल गुड्स को। देखो इंटेंजिबल गुड्स मतलब होता है जो दिखते नहीं है ऐसे गुड्स, उसको ही हम लोग क्या कहते हैं, सर्विस कहते हैं। To a specific group of people, एक पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ पीपल को हम लोग प्रमोट और सेल करते हैं, बेचते हैं, उसी को ही हम लोग क्या कहेंगे, सर्विस मार्केटिंग कहेंगे। बट यहाँ पे ध्यान रखना है, यहाँ पे कोई गुड्स नहीं है, यहाँ पे क्या बेच रहे हैं हम लोग, सर्विस बेच रहे हैं, या तो फिर हम उसको कहेंगे इंटेंजिबल गुड्स। क्लियर। देन बात करें नंबर 2, 3 और 4, ये तो सारे के सारे सेम है जो हमने ऑलरेडी आगे वाले पेपर में देख लिए। तो आप ये चीज देख रहे हो, नोट कर रहे हो कि बहुत बार रिपीट होते हैं क्वेश्चंस। जैसे कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू अभी हमने देखा, ठीक है, जो सेम है 2022 के पेपर में भी। फिर state any 4 names of retail chain in discount format, ये भी सेम है, नंबर भी सेम था, इवन उसमें 2 3 4 था, इसमें भी वही नंबर है। Explain margin free distribution channel, ये भी सेम है। तो ये सारे क्वेश्चंस आप अच्छे से कर लेना। देन आगे बात करें number 5, discuss any 2 characteristics of rural customers. Rural customers की दो कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ। तो सबसे पहला हेट्रोजेनिटी इन लिटरेसी रेट, मतलब होता है कि सबकी लिटरेसी लेवल ना अलग अलग होता है। जैसे अर्बन एरिया में क्या है, ज्यादातर लोगों की लिटरेसी लेवल ऑलमोस्ट करीबन होती है, सेम होती है। बट गांव के अंदर थोड़ी दिक्कत यह है कि लिटरेसी रेट, पढ़े लिखे लोग थोड़े कम होते हैं, कुछ होते हैं तो आधे पढ़े लिखे होते हैं या बहुत अच्छे भी होते हैं। तो कहने का मतलब सब अलग अलग तरह के लोग आपको देखने को मिलते हैं रूरल कस्टमर्स में। फिर दूसरा देख रहे हैं heterogeneity in attitude and lifestyle, वहां पे सबके एटीट्यूड भी अलग होते हैं, सबकी लाइफस्टाइल भी अलग होती है। तो ये दो कैरेक्टरिस्टिक्स है एक रूरल कस्टमर्स की। क्लियर। देन बात करें number 6, what is rural market segmentation, same repeat हुआ है ये इसके पहले वाले पेपर के अंदर। देन आगे बात करें number 7, explain any 2 problems of physical distribution in rural areas. ये फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन में कौन से कौन से प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं जब हम लोग डिलीवरी करते हैं रूरल एरियाज में तब। तो एक तो पहला दिक्कत ये होती है कि वहां पे प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन नहीं होता, इसलिए हम लिखेंगे पुअर ट्रांसपोर्टेशन। दूसरा है इलिटरेसी ऑफ रिटेलर्स, मतलब कि जो भी रिटेलर्स है वो कभी-कभी पढ़े लिखे नहीं भी होते, तो उनको समझाने में बहुत वक्त लग जाता है, समझाने में दिक्कत होती है। ठीक है, तो ये दो पॉइंट लिख लेना। 8 है what was the purpose behind the establishment of RUDI, तो इसका पर्पस क्या है इसके पीछे, तो ये भी हमने इसके पहले वाले पेपर में देख लिया जो कि सेम क्वेश्चन है। देन आगे बढ़ते हैं number 9, give the meaning of case study. Case study का मतलब बताओ। तो देखो case study is any detail study of various aspects study to bring solution of the problem raised in any department of organization. Case study एक तरह से डिटेल स्टडी मानी जाती है जो अलग-अलग एस्पेक्ट्स में स्टडी करते हैं, जिससे सॉल्यूशंस आते हैं अलग-अलग प्रॉब्लम्स के। अब ये प्रॉब्लम कहाँ रेज होती है, प्रॉब्लम रेज होती है जो भी डिपार्टमेंट है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, उसमें जो भी प्रॉब्लम क्रिएट होती है उन सबका सॉल्यूशन पे फोकस करता है केस स्टडी। क्लियर। नेक्स्ट बात करें number 10, explain any 2 special issues in rural marketing communication. ये क्वेश्चन भी सेम है, ठीक है, जो पिछले पेपर में हमने देखा था।
देन बात करें 11 number, give the meaning of customer selection. तो कस्टमर सिलेक्शन क्या होता है? तो कस्टमर सिलेक्शन एक ऐसी प्रोसेस है जहां पे हम लोग डिटरमाइन करते हैं कि कंपनी जो है वो किस तरह के कस्टमर को रीच करना चाहती है और सर्व करना चाहती है। तो यहां पे कंपनी सिलेक्ट करती है कि वो किस कस्टमर को बेचना चाहती है। से फॉर एग्जांपल, जैसे मान लो कि वो 18 से 24 साल के एज ग्रुप को बेचना चाहती है या रिच क्लास को बेचना चाहती है, मिडिल क्लास को, पुअर, मतलब वो एक सेगमेंट हो गया, ठीक है, उसको ही हम लोग कस्टमर सिलेक्शन कहते हैं, जो भी एक कंपनी जो भी कोई कंपनी इसको सिलेक्ट करती है। क्लियर। देन बात करें number twelfth, what is rural marketing environment. ये भी सेम क्वेश्चन है जो हमने पहले देख लिया था। तो इस तरह से आपका नवंबर 2022 का पेपर भी क्लियर होता है, जिसमें ज्यादातर क्वेश्चंस रिपीट हुए थे। तो इस बार के एग्जाम में भी ऐसा ही होना चाहिए कि ज्यादातर क्वेश्चन रिपीट हो, ठीक है। और मैं जो भी क्वेश्चंस करवा रहा हूं ना वो आपको हेल्पफुल हो और एग्जाम में पूछे जाए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट है 2021 नवंबर का पेपर है, आखिरी पेपर है जो मैं आपको सॉल्व करवा रहा हूं। तो शुरुआत करते हैं इसके सबसे पहले क्वेश्चन से, और वो क्या है, what is place oriented service marketing. तो देखो, प्लेस ओरिएंटेड सर्विस मार्केटिंग क्या है, तो ये एक ऐसी स्ट्रेटेजी है that considers how and where a service is delivered to a target market, कि किस तरह से हम लोग प्रॉपर तरीके से एक टारगेट मार्केट में हमारी सर्विस को डिलीवर करें, उसी को ही बोलते हैं प्लेस ओरिएंटेड सर्विस मार्केटिंग। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं तो आपकी बुक में इसका एक जीआईडीसी करके एग्जांपल दिया हुआ है, ठीक है, कि जीआईडीसी क्या करता है, अलग अलग जगह पे जमीन खरीदता है। जैसे अहमदाबाद में भी जीआईडीसी है, कलोल के अंदर भी जीआईडीसी है, तो अलग अलग जगह पे जमीन खरीदता है और वहां पे फिर इंडस्ट्रीज डेवलप करता है। तो उसी को ही हम लोग प्लेस ओरिएंटेड सर्विस मार्केटिंग कहते हैं। एक पर्टिकुलर प्लेस को टारगेट करके ये चीज की जाती है। क्लियर। नेक्स्ट है number two, state the four components of CRM program, जो कि सेम है। फोर कंपोनेंट्स तो हमने पहले ही पढ़ लिए 2023 के पेपर में, सेम क्वेश्चन है, वो चार कंपोनेंट आप लोग आसानी से लिख लेना। Then number three, write down methods to measure customer satisfaction. Customer satisfaction को हम चार मेथड से मेजर कर सकते हैं। सबसे पहला कि हम कस्टमर से फीडबैक कलेक्ट कर ले, मतलब रिव्यू ले ले कि भाई उसको कैसा लगा हमारी प्रोडक्ट। फिर हम देख ले कि उसका स्टेबिलिटी, कि वो कस्टमर हमारे यहाँ पे कितने सालों से प्रोडक्ट को खरीद रहा है, उससे हमको पता चल सकता है कि कस्टमर में सेटिस्फेक्शन है कि नहीं। तीसरा हम देख सकते हैं कि कस्टमर की कंप्लेन रेट क्या है, कि हमारे यहाँ पे कितनी कंप्लेन आती है कस्टमर की, ठीक है। और आखिरी में है कस्टमर सेटिस्फेक्शन इंडेक्स, कि हमारे यहाँ पे कस्टमर का सेटिस्फेक्शन इंडेक्स क्या है। इन तीन चीज के बेसिस पे हमको पता चलता है कि कोई भी कस्टमर कितना सेटिस्फाई है। क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं नंबर फोर्थ, और क्या दिया है, give any four activities of retailing. तो वो कौन सी कौन सी एक्टिविटीज है रिटेलिंग की, तो ऐसे तो बहुत सारी है, बट इसमें हमको चार पूछी है तो मैंने चार बताई। जैसे एक हो गया selection of location, managing customer relation, target market decision, variety of products, इसके अलावा और भी काफी सारी है, आफ्टर सेल सर्विस हो गई, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग चार एक्टिविटीज लिख लेना रिटेलिंग की, ये मेन चार एक्टिविटीज मैंने यहाँ पे बताई है, स्टार्टिंग की चार, ठीक है।
देन बात करें number fifth, state any four factors responsible for the spread of shopping malls in India. कि भाई शॉपिंग मॉल्स के ऐसे कौन से चार रीजन है कि इतनी जल्दी शॉपिंग मॉल्स खुलने लग गए, इतनी जल्दी उसकी डिमांड बढ़ने लग गई। तो इसके चार रीजंस बताए हैं। सबसे पहला कि ये ना हर क्लास कस्टमर्स के लिए होता है, ठीक है, तो हर क्लास के लोग वहां जाते हैं, चाहे फिर मिडिल क्लास हो, रिच क्लास हो, पुअर क्लास हो, कोई भी हो, हर क्लास के लोग यहाँ पे जा सकते हैं, ठीक है, सबके लिए ओपन है। दूसरा, malls maker considers the benefit of multiplex. Yes, multiplex जहां होता है ना वहां भीड़ आती है, पब्लिक आती है पिक्चर देखने, और वो पिक्चर देख के छुटती है या पिक्चर देखने जाने से पहले वो लोग जल्दी चले जाते हैं, तो इस टाइम पे इन लोग को अच्छे खासे कस्टमर मिल जाते हैं। तीसरा, malls have become social destination for people, और ये एक सोशल डेस्टिनेशन बन गया है, भाई सैटरडे संडे आया चलो मॉल में, ठीक है, तो एक सोशल डेस्टिनेशन बन गया है। चौथा, mall attract visitors through high offers, और ये लोग अच्छी खासी ऑफर्स निकालते हैं जिससे लोग अट्रैक्ट होके यहाँ पे विजिट करते हैं। क्लियर, तो ये हो गया फिफ्थ क्वेश्चन डन। देन बात करते हैं number six, what is margin free distribution chain, जो सेम क्वेश्चन है जो 2023 में हमने देखा था। देन आगे बात करें number seven, write any four challenges in delivering product in rural market. तो कौन से चार चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं रूरल मार्केट में जब हम कोई चीज की डिलीवरी करें तब। तो सबसे पहला, ये ना बहुत बड़ा मार्केट है, ठीक है, रूरल मार्केट, क्योंकि हमारे कंट्री के अंदर शहर से ज्यादा गांव है, तो बहुत बड़ा मार्केट है। प्लस दूसरा स्कैटर्ड मार्केट है, स्कैटर्ड का मतलब क्या होता है, बिखरा हुआ है, ठीक है। तीसरा सीजनल एंड इरेगुलर डिमांड, यहाँ पे ना सीजनल और इरेगुलर डिमांड देखने को मिलती है। और चौथा सोशल इकोनॉमिक बैकवर्डनेस। तो ये चार रीजन है, ये चार चैलेंजेस है जो फेस करने पड़ते हैं जब कोई प्रोडक्ट डिलीवर करे रूरल मार्केट में तब। Clear. Next number eight, give any four characteristics of rural salesman. Rural salesman कैसा होना चाहिए, उसकी चार कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। सबसे पहला तो decide to stay in rural areas, यहाँ पे ना वाई रह गया है, ठीक है, decide to stay in rural area, सबसे पहले उसको गांव में रहना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा इंफॉर्मेशन अबाउट द प्रोडक्ट, उसको मार्केट की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, उसको अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तीसरा knowledge about attitude of rural customer, उसको पता होना चाहिए कि भाई गांव के लोग का एटीट्यूड क्या होगा जब वो अपनी प्रोडक्ट को बताएगा तब, ठीक है। चौथा नॉलेज ऑफ लोकल लैंग्वेज, उसकी पर्टिकुलर उसको लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए तभी जाके गांव वाले लोग उसको एक्सेप्ट करेंगे और उसकी प्रोडक्ट को लेंगे। तो ये चार चैलेंजेस है जो रूरल सेल्समैन को देखने को मिलते हैं, ठीक है। Then number nine, state any four factors affecting the rural communication, जो हमने ऑलरेडी देख लिया है 2023 के पेपर में, तो सेम क्वेश्चन है ये, ठीक है। देन है number tenth, explain the function of tourism development corporation of Gujarat, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसमें आएगा answer promoting tourism in Gujarat. ये ना एक कॉर्पोरेशन है जो गुजरात में डेवलप की गई है जिससे गुजरात का टूरिज्म बढ़े। तो इनका पहला ही फंक्शन क्या है कि गुजरात के टूरिज्म को प्रमोट करना, ठीक है। दूसरा फंक्शन क्या है, डेवलप न्यू टूरिज्म डेस्टिनेशन, नए नए टूरिज्म डेस्टिनेशन ये लोग डेवलप करते हैं। जैसे आपको पता होगा अभी स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनाया, तो एक इसका ही एग्जांपल है। तीसरा, प्रमोट न्यू टूरिज्म प्रोजेक्ट, ये नए नए टूरिज्म प्रोजेक्ट को प्रमोट करते हैं। जैसे पता होगा आपको बेट द्वारका के अंदर कुछ सबमरीन का स्टार्ट होने वाला है, तो एक उनका न्यू टूरिज्म प्रोजेक्ट ही हुआ, ठीक है। बेट द्वारका को भी सी लिंक के थ्रू ज्वाइन कर दिया है, अलग अलग प्रोजेक्ट्स लाते रहते हैं। और चौथा है अट्रैक्टिंग इन्वेस्टमेंट। तो इस तरह से टोटल चार पॉइंट देके रखे हैं tourism development corporation of Gujarat के, ये उसके फंक्शन है। Clear. Next eleven, give the objective of established Rudi Seva, जो कि सेम है जो हमने पहले देखा था ना, ऑब्जेक्टिव और पर्पस सेम ही हुआ, ठीक है। आपको पता ही है कि रूडी सेवा क्यों शुरू की गई थी, कि जो भी फार्मर वुमेन्स है उनको प्रमोट करने के लिए, उनको अलग अलग तरह की फैसिलिटीज प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। देन बात करें नंबर ट्वेल्व जो कि आखिरी क्वेश्चन है, give the full form of FMCG. FMCG क्या होता है? तो फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स इसको कहते हैं। इसका मतलब होता है ऐसे गुड्स जो कि बहुत जल्दी बिक जाए और बहुत सस्ते भी हो, बहुत ज्यादा महंगे भी ना हो, ठीक है। अब एग्जांपल देख सकते हैं हम लोग एफएमसीजी प्रोडक्ट्स का, जैसे पैक्ड फूड जितने भी आ गए, ठीक है, बेवरेजेस आ गए, टॉयलेटरीज मतलब टॉयलेट के आइटम, या कॉस्मेटिक आ गया, क्लीनिंग सप्लाईज आ गया, ठीक है, टाइड वगैरह जितने भी है वो, and other low cost household items, या तो जो भी लो कॉस्ट की हाउस होल्ड आइटम्स होती है वो सारी की सारी एफएमसीजी में आ जाती है। क्लियर हो गया। तो इस तरह से हमने नवंबर 2021 का पेपर भी क्लियर कर दिया। तो मैंने अभी आपको तीनों तीन पेपर अच्छे से बता दिए और उम्मीद करता हूं इसमें से ही क्वेश्चन आए, और इसके अलावा भी अगर आपके पास टाइम है तो आप दूसरे क्वेश्चन कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं ये पूरा वीडियो आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। तो ऐसी वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you so much.